Hello everyone, Indian aroma kitchen में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम पांचवा नवरात्रि की पूजा कर रहे हैं और आज का जो नवरात्रा है वो माँ स्कंद माता को हम अर्पित करते हैं। आ, स्कंद माता, स्कंद का मतलब कार्तिकेय जी और माता का मतलब माँ, तो स्कंद माता मतलब कार्तिकेय जी की माता। अब ये कथा इसके पीछे एक प्रचलित है, उसमें हुआ यूँ कि जो ताड़कासुर नाम का दानव था उसने देवताओं को बहुत ज़्यादा परेशान करना शुरू किया और सारे देवता मिलकर ब्रह्मा जी के पास गए, उससे इसका उपाय पूछा। तो ब्रह्मा जी ने कहा कि इसका उपाय सिर्फ शिव जी के पास है, परंतु तुम लोग बिना उनको लिए दक्ष के यज्ञ में चले गए थे, तो इस वजह से वो परेशान हो गए और माँ सती को आ, सती होना पड़ा, उनको भस्म होना पड़ा। तो बस इसी वजह से अब ये कुछ नहीं हो सकता। तब सब देवताओं ने सोचा कि अब हम क्या करें। तब नारद जी माता पार्वती के पास गए, उन्होंने जाकर उनसे प्रार्थना की कि हे माँ, आप तप करके किसी भी तरीके से शिव जी को प्रसन्न प्रसन्न कीजिए और जब आपका पुत्र होगा तो वो जो है इस ताड़कासुर से सबको निजात दिलाएगा। तो बस तब माँ ने हज़ारों वर्ष तपस्या की और कार्तिकेय जी का जन्म हुआ। कार्तिकेय जी बहुत ही अच्छे और बहुत, बहुत ही समझदार और आज्ञाकारी पुत्र थे और अपनी माँ का बहुत बहुत ध्यान रखते थे। माँ पिताजी को वो बहुत ज़्यादा मानते थे और इसी वजह से बहुत पराक्रमी और बहुत ही तेजस्वी भी बने और पूरे तीनों लोकों में उनका बहुत नाम हुआ। तो कहते हैं कि अगर आपको भी वैसे तपस्वी बनना है और वैसे ही आपको भी मतलब आशीर्वाद चाहिए तो अपने माँ बाप से बड़ा कोई देवता नहीं, ईश्वर नहीं होता। तो उनकी पूजा कीजिए, उनकी इज्जत कीजिए, उनका आदर कीजिए, सत्कार कीजिए, तो ईश्वर भी आपके ऊपर प्रसन्न होता है। तो चलिए फिर आज का ज्ञान इतना ही और चलते हैं इंडियन aroma kitchen में एक नई रेसिपी बनाने के लिए। तो आइए मेरे साथ। तो बस अब यहाँ पर आपको देखकर पता लग ही रहा है मैं क्या करने वाली हूँ। हाँ, मैं pumpkin से या आप कह सकते हैं squash मुझे यहाँ मिला है, मुझे pumpkin नहीं मिला इस सीज़न में। तो ये छिलका उतारने के बाद मेरे पास आधा किलो squash था जिसके मैंने बीज और छिलका उतार के बारीक बारीक काट लिया है और उसको मैंने क्या किया, प्रेशर कुक कर लिया है। दो विसिल दी, सिर्फ वन फोर्थ के करीब मैंने इसमें पानी डाला था, कप के करीब पानी डाला था और बस मैंने इसको विसिल दी और विसिल देने के बाद मैंने इसको हटा दिया कुकर से। और इधर मैंने छः से सात टेबल स्पून जो है भर के khaskhas के ले लिए हैं, जिसको मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ, बिल्कुल लाइटली रोस्ट कर रही हूँ इसे। सो दो से तीन मिनट के अंदर ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा, दो से चार मिनट मैक्सिमम लगेंगे इसको और ये रोस्ट हो जाएगा। इसको आप साइड में रख लें और चाहें तो आप इसको आधे को ऐसे ही रखें, होल रखें और आधे का आप पाउडर भी बना सकते हैं, टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। और इधर मेरा जो pumpkin जो है प्रेशर में से निकल गया था और देखिए मैंने इसको अच्छे से मैश कर लेना है। आप मैशर से या किसी कलची से इसको बिल्कुल मैश कर लें। अच्छा, squash में अपना बहुत ज़्यादा पानी नहीं होता तो इसको बहुत ज़्यादा सुखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर अगर आप pumpkin से बनाते हैं तो अपना पानी बहुत ज़्यादा छोड़ देता है। तो बस ये देखिए, बिल्कुल आप इसको अच्छे से मैश कर लें और ये जब बिल्कुल हलवे की फॉर्म में आ जाए ना तो आपका ये परफेक्ट है बनने के लिए। इसको बहुत झटपट बनती है ये रेसिपी, इतनी मज़ेदार बनेगी ना और आपको पता भी नहीं लगा कितनी देर में बन गई। बस ये मेरा बन के तैयार हो गया था, मैश होकर तैयार हो गया। यहाँ मैंने एक चम्मच कार्डमम पाउडर ले लिया है जो मैंने इसके अंदर डाल दिया है और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी। अब मैं इसके अंदर khaskhas डाल रही हूँ, तो इसके अंदर आप khaskhas डाल देंगे जो हमने ड्राई रोस्ट करके लाइटली रोस्ट करके रखी थी वो हमने इसके अंदर अच्छे से डाल देनी है और इसको मिक्स कर लेना है। और फिर हम इसको थोड़ा सा क्या कर देंगे, आ, इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा दूध ले लेते हैं और दूध में मैंने थोड़ा Yellow color डाला है, आप सैफरन भी डाल सकते हैं इस टाइम पर। और उसको सुखा लें, जब वो सूख जाए आपका halwa थोड़ा सा तब आप इसके अंदर डालें 125 ग्राम या अपने taste के हिसाब से आप चीनी डालें, थोड़ी ज़्यादा भी डाल सकते हैं, थोड़ी कम भी डाल सकते हैं। और उसके बाद मैंने डाल दिया इसमें आधा कप के करीब pure ghee। आप pure ghee में बनाइए, आप डालडा में बनाइए, आप तेल में बनाइए, किसी में भी बना सकते हैं, पर अगर हमारे को हेल्थ के बेनिफिट्स चाहिए तो हम pure ghee का यूज़ करें तो बहुत अच्छा है। और जब वो बिल्कुल सूख जाए, उसका कलर थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा, देखिए बिल्कुल पानी नहीं रहा, तो अब मैंने इसके अंदर डाल दी है थोड़ी सी किशमिश। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स अपनी मर्जी मर्जी के इसके अंदर डाल सकते हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ खोया। ये मेरा milk मेड खोया जो, सॉरी milk पाउडर का जो खोया है उसकी रेसिपी है जो मैंने होली में गुजिया बनाने के लिए यूज़ किया था। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो आपको खोया बाज़ार से लाने का झंझट भी नहीं है, milk पाउडर से फटाफट बना सकते हैं, और नहीं तो खोया अवेलेबल है तो आप उससे बनाइए। और देखिए कितना बढ़िया मज़ेदार और फर्स्ट क्लास मेरा halwa बनके तैयार हो जाएगा। और अब मैं अपने यहाँ पर एक सीक्रेट एजेंट डाल रही हूँ, वो क्या है मेरा Kewra water। मैं इसके अंदर Kewra water डाल रही हूँ एक टेबल स्पून के करीब। अगर एसेंस है तो आप कम डालिएगा, एसेंस जो है वो कंसनट्रेटेड बहुत ज़्यादा होता है तो आप उसको कम डालिए, और वाटर है तो आप एक टेबल स्पून के करीब डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स कर लें, बहुत बढ़िया से इसको मिक्स कर लें। और बस अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। देखिए कितना टेम्पटिंग ये लग रहा है। जब मैं बना रही थी तो इतनी अच्छी किचन के अंदर फ्रेगरेंस थी ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। और जब हम इसको खाएंगे तो, तो फिर आपको लगेगा अरे वाह। तो ये इतना healthy है ना कि इसको आप अपने रूटीन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। और जो लोग अगर Sugar डालना नहीं चाहते तो वो Sugar सब्सटीट्यूट इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो एरिथ्रोटॉल डाल लें या आप कोई और स्टीविया लेते हैं आप वो डाल दें, जो भी आप Sugar सब्सटीट्यूट हो आप उसके साथ इसको बना सकते हैं। और देखिए बस ये मैं इसको garnish कर रही हूँ और garnish करके अब इसको हम सर्व करेंगे। और आज माँ स्कंद माता का आज वैसे भी दिन था तो आज येलो उनको प्रसाद चढ़ाया जाता है, तो चांस की बात आज मैंने येलो halwa ही बनाया है। और ऊपर से देखिए मैंने थोड़ी सी चेरी डाल दी है, आप चाहें तो थोड़ी सी टूटी फ्रूटी भी इसके अंदर डाल सकते हैं, उससे भी फ्लेवर्स बहुत ही अच्छे आते हैं। और ये बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। थोड़ा सा मैं इसके अंदर Rose petals डाल रही हूँ, आपके पास मेरे पास ड्राई Rose petals थी मैं वो डाल रही हूँ, आपके पास अगर फ्रेश Rose petals हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया आपका ये बन के तैयार हो जाता है। बस तो इसका हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं मैंने आपको बताया, तो आप इसको खाइए और मुझे बताइए आपको कैसा लगा ये vrat ka halwa. चलिए, तो अगर मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe कीजिए और आने वाली वीडियो के लिए bell icon ज़रूर।